औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों, आज हम क्लास फर्स्ट उर्दू पढ़ने जा रहे हैं। आपको याद होगा कि हम horofi tehji इसका जो पहली जो लेसन है इसकी, तो वही हम पढ़ते हैं। जिस तरह हम इंग्लिश में जो लेटर साउंड्स पढ़ते थे उसको हमने कंप्लीट किया है। तो आज हम हरूफ पे, हरूफ पे पे पहुंच गए। पे यहाँ तो लिखने की मश्क है। आपको क्या करना है कि पे आप देख ले, आपको गौर से देखना है कि इसकी शक्ल, पे की शक्ल किस तरह है। इसके जो नीचे ये तीन जो डॉट्स, इसको हम पे कहते हैं। और आपको लिखने की जो मश्क है, आपको ट्राई करना है कि जो यहाँ पे ये दिए गए हैं, इस पे आपको अपना जो पेंसिल है वो इस पे चलाना होगा, पे पे चलाना होगा इस तरह, इस तरह, और नीचे इनको, इन पे भी चलाना है और इस तरह आपको चलाना है ताकि आपकी जो हैंड राइटिंग है, जो आपकी जो ये ठीक हो जाएगी। तो इसी तरह आपको ये पेज है, इसका पे का जो पेज है वो आपको कंप्लीट करना है, वो लिखना है। आपके सबों के पास ये बुक होगी। तो आपको क्या करना है कि <clears throat> आपको अपनी जो किताब है वो खोलनी होगी और जो ये पे है, जो अल्फाज, जो ये horofi tehji जो पे है, आपको क्या करना है, पहले इस पे ट्राई करनी है, कोशिश करनी है ताकि आपकी जो हैंड राइटिंग है वो ठीक हो जाएगी। और अब हम जाएंगे कि पे के साथ कौन कौन सा लफ्ज़, अल्फाज जो हैं वो आता है। पे यहाँ आप देख लीजिए कि पे, पे से पतंग, पे से पेंसिल। पतंग आपने देखी होगी और पेंसिल भी आपके पास होता है। पेंसिल उसी को कहते हैं जिससे हम लिखते हैं, जिससे आपको यहाँ पे इस पे आ, करना है, उसी को हम पेंसिल कहते हैं, जो आपके बैग में होता है, जिससे आप लिखते हो। <clears throat> पतंग आपको पता है कि इंग्लिश में इसको हम काइट कहते हैं, जो हम आसमान जो हम बनाते हैं घर में, उसको वो धागा नीचे से लगाते हैं, फिर उसको छोड़ देते हैं हवा में, तो फिर ऊपर उड़ जाती है, उसको हम पतंग कहते हैं। तो बच्चों, पे, पे से पतंग, पे से पेंसिल। यहाँ आप देख लीजिए कि इसका जो पहला पे, ते, नून, गाफ। ये यहाँ आप, अगर आप देख लीजिए कि अगर हम इसको अलग अलग करेंगे तो यहाँ आप देख लीजिए कि किस तरह हम इसको अलग अलग करेंगे। पे, ते, नून, गाफ, पतंग। और अगर हम इसको जोड़ के लिखेंगे तो इस, ये इस तरह हमको लिखना होगा। इसी तरह पेंसिल आप देख लीजिए कि पे, नून, सीन, लाम, पेंसिल। तो अगर हम इसको अलग अलग करके लिखेंगे तो इस तरह लिखना होगा, और अगर हम इसको इकट्ठा लिखेंगे तो इस तरह, जिस तरह वहाँ दिया गया है इसी तरह लिखना हो लिख लिखना होगा। तो बच्चे अब हम देखेंगे कि पे से इसके क्या जुमले बनते हैं। पे से पतंग और पेंसिल, चल चल भाई जल्दी चल, पतंग को उड़ाएंगे, गीत खुशी के गाएंगे। पे से पतंग और पेंसिल, चल चल भाई जल्दी चल, पतंग को उड़ाएंगे, गीत खुशी के गाएंगे। तो बच्चों, आज जो पे हमने कंप्लीट किए हैं, आप क्या आपको लिखना भी यहाँ पे है और ये भी याद करना है। पे से पतंग आता है और पेंसिल आता है। पे से पतंग और पेंसिल, चल चल भाई जल्दी चल, पतंग को उड़ाएंगे, गीत खुशी के गाएंगे। आपको याद करना होगा और ये मशक करनी होगी। तो अल्लाह हाफिज़।